बाल लंबे करने का सबसे आसान उपाई यही है नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका रोगा नुसार में एक और इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ है क्या आप भी ऐसे लंबे घने सुन्दर बाल चाहते हैं जिन्हें देखते ही लोगों के कदम रुख जाएं और वे तारि बालों में जिन्वागा परियोग करते हैं किस तरह परिवाव डालता ने से márkज को फीन पर पालों के रूती एंप tutaj को 있िант new लोग तरह तरह के बाल लंबे करने के तरीके आजमाते हैं हेयर हेल्दी बढ़ाने के तरीके में लोग कई तरह के हेयर प्रोड़क का भी उपयोग कर लेते हैं लेकिन बाल लंबे करने के तरीके आजमाते वक्त जाने अन जाने में कुछ गलतियों से बालों को नुकसान भी हो बहुत ही तेजी से लंब और घना कर सकते हैं दोस्तों मारे वीडियो को लाइक कना ना भोलें इससे हमारा मोटिवेशन अप होता है साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाने के साथ ही आउल नोटिफिकेशन को जरूर आन कर लें ताकि जब भी मैं मुझूद सलफर उतकों में कुलेजन बढ़ाने के साथ साथ बालों को भी बढ़ाने के गुड़ होते हैं इसमें आप प्याच का रस मिलाकर इसी जड़ों में अच्छी तरह से लगाएं और 15-20 मिर तक लगा हुआ छोड़ दें और फिर बालों में सैंपू कर लें आप इस रस का परियोग सब्ता में दो बार कर सकते हैं ज्यादा नेवों के रस का परियोग नहीं कर रहें क्योंकि इससे बालों पर गलत असर भी पढ़ सकता है नमबर तीन नारियल तेल जी हाँ बाल पढ़ाने के घरेलू नुस्के में बालों पर नियमित रूप से तेल लगाना लापकारी होता है तेल लगाने से बालों का तूटना काफी हद तक खम हो जाता है इसके लिए आप नारियल तेल का उपयोग कर सकते हैं यह प्रोटीन लॉस की समस्या को कम कर सकता है यह बालों के सौफ्ट में गहराई तक जाकर बालों को स्वचित बनाए रखता है साथ ही इसमें फैटी एसीड होता है जो बालों के लिए बहुत लापकारी होता है इसके लिए आप नारियल तेल में बालों को स्वचित करने के गुड़ भी होते हैं इसके लिए आप नारियल तेल को रात को सोने से पहले बालों में और स्कैल पर अच्छे से लगा लें और सुबह बालों को अच्छे से दूलें नमबर चार कॉफी का एक मुख खटक है एक रिसर्च में पता चला है कि कैफीन बालों के सौप्ट की वृध्धी में सहायक होकर बालों के विकास में मदद करता है ऐसे में गंजेपन की समस्या नहीं होती तेजी से बाल बढ़ाने के उपाय के लिए कौफी का सेवन भी एक अच्छा विकल्प हो सकता है इसके लिए आप एक या दो चमच कौफी पाउडर लें कौफी पाउडर को बालों की जड़ों में हाथ के पोर से लगाएं और 15 मिन तक मसाज करें पेश्ट को एक से डिड़ घंटे तक बालों में लगा रहने दें और इसके बाद हलके गुंगुने पानी से बालों को धोलें इससे बालों का रुखापन और डेंडर फ्टूर होता है